प्लेट विवर्तनिकी एक ऐसा सिद्धांत है जो सिर्फ प्लेट के गतिशीलता की ही बात नहीं करता, डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लेट की ही बात नहीं करता, बल्कि अलग-अलग प्लेट मार्जिन में विभिन्न प्रकार के जो लैंड फॉर्म्स बनते हैं या ज्वालामुखी विस्फोट होता है या भूकंप होता है, इन सभी चीज़ों को भी बहुत बेहतर ढंग से एनालाइज करता है। इसमें हम लोग अभी तीनों ही तरह के प्लेट मार्जिन की बात करने जा रहे हैं और प्रत्येक प्लेट मार्जिन पर किस प्रकार की स्थिति पैदा होगी, क्या-क्या नए लैंड फॉर्म्स बनेंगे, उन चीज़ों की, उन बातों को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहला जो है जिसमें हम लोग कंस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन की बात करने जा रहे हैं। कंस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन में प्लेट, नए प्लेट बनते हैं या नया लिथोस्फीयर बनता है। इसमें सबसे पहला जो खास पॉइंट है वहाँ है नए क्रस्ट या नए लिथोस्फीयर का निर्माण, जिस कारण से इसे रचनात्मक प्लेट बाउंड्री कहते हैं। जहां पे कंटिन्यूअस डाइवर्जेंस होता है, लगातार प्लेट एक दूसरे से विपरीत दिशा में जा रही है, वहां पर रिज और वैली का निर्माण होता है। छोटी-छोटे पहाड़ियां भी बनेंगे और वहां पे पहाड़ियां भी बनेंगे और वैलीज या घाटियों का भी निर्माण होगा। यदि यह महासागर के नीचे है तो ओशन फ्लोर का विस्तार होगा, ओशन के फ्लोर में लगातार बढ़ोतरी होगी, जैसा कि आप अटलांटिक ओशन में देख सकते हैं। अटलांटिक ओशन में मिड अटलांटिक ओशन रिज जो है, उस ओशनिक रिज के दोनों तरफ पूर्व और पश्चिम की तरफ उसका मूवमेंट हो रहा है और उस मूवमेंट के कारण यहाँ लगातार इस क्रैक्स में मैग्मा भरा जा रहा है और अटलांटिक महासागर विस्तृत होता जा रहा है। विस्तृत होने का कारण है कि जो भी क्रैक्स होता जा रहा है वो भर दिया जा रहा है मैग्मा से और वहां एक रिज का निर्माण हो रहा है और उस रिज के कारण ये धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है और अटलांटिक महासागर के फ्लोर में विस्तार हो रहा है। इसी तरह से हम लोग ये भी देखेंगे कि कई जगह पर नए ओशन का भी निर्माण हो रहा है, जहां पर दो कंटिनेंटल प्लेट डाइवर्ज करते हैं या एक दूसरे से दूर जाते हैं। तो दूर जाने पर जैसे आप उदाहरण के तौर पे कह सकते हैं कि अटलांटिक रिज है, साउथ वेस्टर्न इंडियन ओशन का रिज है या चार्ल्सबर्ग रिज है, ये सारे जो रिज हैं या पहाड़ियां हैं ये डाइवर्जेंस से बने बनी हुई पहाड़ियां हैं। तो इस तरह से नए नए रिज का भी निर्माण होता है।
अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं डिस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन की या कन्वर्जेंट, जिसे हम लोग विनाशशील प्लेट किनारा कहते हैं। इस प्लेट किनारा में एक प्लेट दूसरे प्लेट से टकराता है और एक प्लेट का भाग अंदर की तरफ धंसता है और एस्थेनोस्फीयर में जाके विलीन हो जाता है। तो इस तरह से लिथोस्फीयर के एरिया में कमी आती है। तो ये जो प्लेट है कन्वर्जेंट प्लेट मार्जिन, ये तीन तरह के हो सकते हैं। जब दो ओशनिक प्लेट हों, जब दो कंटिनेंटल प्लेट हों, या तीसरी स्थिति हो सकती है जब एक ओशनिक और एक कंटिनेंटल प्लेट हो। तो इस स्थिति में सबसे पहली स्थिति जो हम देख रहे हैं जिसमें दो ओशनिक प्लेट आपस में टकरा रहे हैं, वैसी स्थिति में टकराने से बीच का जो ये जोन है इसको सबडक्शन जोन कहेंगे, जहां पर ये कंज्यूम हो रहा है, जिसे हिंदी में क्षेपण, अ, कहते हैं। इसमें ओशनिक जो एरिया है या फ्लोर है उसमें कमी आती जाएगी, क्योंकि प्लेट एक दूसरे से टकरा रहा है। जो ओशन का फ्लोर था वो बहुत हद तक दूसरे प्लेट के अंदर धंस रहा है, इसलिए ओशन के फ्लोर में कमी आएगी। ये स्थिति यहाँ पैदा हो रही है। जब दोनों प्लेट एक दूसरे से टकरा रहे हैं, कन्वेक्टिव करंट नीचे की तरफ मूव कर रहा है, प्लेट एक दूसरे से टकराए और टकराने के कारण फाइनली ओशन के फ्लोर में कमी हो रही है। इसमें मेल्टेड क्रस्ट जो है, जो भाग अंदर की तरफ धंसा, इसके धंसने से ये अंदर जाकर के पिघल जाएगा और पिघल जाकर के मैग्मा का निर्माण करेगा, एड्रियाटिक मैग्मा। और ये जो एड्रियाटिक मैग्मा है ये यहाँ पर काफी ज्यादा प्रेशर क्रिएट करेगा और इस प्रेशर के कारण इस सबडक्शन जोन से 200-250 किलोमीटर के एरिया में ज्वालामुखी विस्फोट होता रहेगा और इस ज्वालामुखी विस्फोट से सीरीज में ज्वालामुखी उद्गार होते रहेंगे और, अ, अ, सबडक्शन जो, जोन के आसपास इस तरह की घटनाएं आप देख सकते हैं। जैसे मिड ओशनिक ट्रेंचेज, जिसमें ट्रेंचेज का भी निर्माण होता है, वॉल्केनिक इरप्शंस भी होता है, आइलैंड्स का निर्माण होता है, जैसे हवाई आइलैंड या आयरलैंड आइलैंड इत्यादि की यदि हम बात करें तो ये सभी द्वीपों का निर्माण इसी कारण से हुआ, क्योंकि जब ये लगातार एक दूसरे के अंदर जा रहे हैं, यहाँ बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ रहा है, तो ये प्लेट को तोड़ के ज्वालामुखी विस्फोट के रूप में बाहर निकलेगा और महासागर के ऊपर जब ये आ जाएगा तब ये, ये एक ज्वालामुखी से उत्पन्न होने वाले महाद्वीप की रचना करेगा।
दूसरी स्थिति हो सकती है कि कुछ जो इसका पार्ट है वह अंदर की तरफ जाए। दूसरी स्थिति हो सकती है जब दो कंटिनेंटल प्लेट का कन्वर्जेंस हो, और जब दो कंटिनेंटल प्लेट का कन्वर्जेंस होगा उस स्थिति में कुछ विशिष्ट स्थलाकृतियों का निर्माण होगा, क्योंकि प्लेट का एक भाग मेंटल की तरफ अंदर जाएगा और मेंटल की तरफ जब ये अंदर जाएगा तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट करने से यहाँ पे फोल्ड माउंटेन का निर्माण होगा, जैसे हिमालय या रॉकीज या एंडीज माउंटेन इत्यादि जो भी बने हैं, वो एक प्लेट दूसरे प्लेट को प्रेस कर रहा है, उसका एक भाग नीचे की तरफ जा रहा है सबडक्शन जोन में, और ऊपर इस प्लेट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर के कारण यहाँ फोल्ड माउंटेन की उत्पत्ति होगी। ये जो विशालकाय एरिया है ये एक खड्ड के रूप में खड्ड बन जाएगा, जिसको महाखड्ड या फोर डिप कहते हैं। बाद में नदियों के द्वारा लाई गई एल्यूवियम से यह भर दिया जाता है और प्लेन का निर्माण करता है। जैसे उदाहरण के तौर पे आप कह सकते हैं कि सिंध से लेकर वेस्ट बंगाल तक का जो भाग है हिमालय के फुट हिल्स में, वो एक महाखड्ड या फोर डिप की रूप के रूप में डेवलप हुआ था और फाइनली विभिन्न नदियों के द्वारा, हिमालय की नदियों के द्वारा इसे भर दिया गया और एक प्लेन का निर्माण हुआ। लेकिन यह प्लेन जो है उसके नीचे विशालकाय खड्ड है जिसे फोर डिप के नाम से हम लोग जानते हैं। जब मटेरियल काफ़ी हद तक कंटिनेंटल प्लेट का अंदर जाता है तो यहाँ रायोलिटिक मैग्मा का निर्माण होता है और फिर आसपास वॉल्केनिक इरप्शंस भी होते हैं। जैसे जो भी फोल्ड माउंटेन है उस फोल्ड माउंटेन के आसपास डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर के रेंज में अब वॉल्केनिक इरप्शंस भी बहुत ज़्यादा देखेंगे। तीसरी स्थिति हो सकती है जब एक ओशनिक और एक कंटिनेंटल प्लेट एक दूसरे से टकराए। यदि तीसरी स्थिति में हम देखें कि एक कंटिनेंटल और एक ओशनिक प्लेट है तो ओशनिक प्लेट जिसका डेंसिटी तीन के आसपास होता है, लिथोस्फेरिक प्लेट जिसका डेंसिटी 2.7 के आसपास होता है, तो यहाँ पर यदि ये एक दूसरे से टकराते हैं तो टकराने की स्थिति में वहाँ भी महाखड्ड जैसा बनता है जिसे हम ओशनिक ट्रेंच के नाम से जानते हैं। जो पैसिफिक ओशन में जो ओशनिक ट्रेंचेज हैं, जैसे मैरियाना ट्रेंच की बात करें या चैलेंजर डिप की बात करें, इनका निर्माण इसी कारण से हुआ क्योंकि एक प्लेट दूसरे प्लेट से टकराए और टकराने के बाद एक विशालकाय ट्रेंच का निर्माण हुआ।
यहाँ वॉल्केनिक माउंटेन का भी निर्माण होता है कंटिनेंटल साइड में। मान लीजिए ये कंटिनेंटल प्लेट है और ये ओशनिक प्लेट है, तो इस स्थिति में ये ओशनिक प्लेट अंदर की तरफ जा रहा है। अब यहाँ जो मटेरियल डेवलप हो रहा है, प्रेशर क्रिएट कर रहा है, ये कंटिनेंटल भाग को तोड़ के निकलेगा और वॉल्केनिक माउंटेन यहाँ पे बनेंगे। जैसे रॉकीज और एंडीज माउंटेन का एग्जाम्पल आप ले सकते हैं। तीसरी स्थिति जो हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं वो है कंजर्वेटिव या शियर या ट्रांसफॉर्म प्लेट मार्जिन की, जिसे हम लोग संरक्षी प्लेट किनारा कहते हैं। यह संरक्षी प्लेट किनारा एक दूसरे के अगल-बगल से होकर के गुजरता है और कंजर्वेटिव प्लेट मार्जिन में न तो लिथोस्फीयर का निर्माण होता है, न तो लिथोस्फीयर का विनाश होता है। केवल बहुत अधिक मात्रा में फ्रैक्चर पैदा होते हैं, क्रैक्स पैदा हो जाता है, क्योंकि प्लेट एक दूसरे के अगल-बगल से होके खिसक रहे हैं। तो इसलिए जहां भी आप कंस्ट्रक्टिव या डाइवर्जेंस देखेंगे या कन्वर्जेंस देखेंगे, वहां पर बहुत सारे क्रैक्स भी आपको देखने को मिलेगा। तो वहां पे बहुत सारे क्रैक्स का भी निर्माण होता है। जब हम इस चीज को एटलांटिक, इंडियन या पैसिफिक ओशन का एग्जाम्पल लेके देख सकते हैं, जिसमें जहां भी प्लेट एक दूसरे के अगल-बगल से खिसक रहे हैं, वहां थोड़ी-थोड़ी दूर पर ही खूब सारे क्रैक्स डेवलप हुए हैं और उसे आप मैप में भी देख सकते हैं। ये जो रिज्स हैं या पहाड़ियां हैं वो एक दूसरे से दूर खिसक रही हैं और इनकी गति एक सेंटीमीटर प्रति वर्ष से दस सेंटीमीटर प्रति वर्ष तक है। जो छोटी-छोटी पहाड़ियां हैं पैसिफिक ओशन में या अन्य जगहों पर, उनका, उनकी गति ज़्यादा है और वो एक दूसरे से तेज़ी से दूर होते जा रहे हैं। जो हाई रिज हैं वहाँ स्लो स्प्रेडिंग है और उनकी गति धीमी होने से वो धीमी गति से एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। तो आज जो हम लोग प्लेट टेक्टोनिक्स सिद्धांत की हम लोगों ने बात की, इसमें मुख्यतः हम लोगों ने बात की कि प्लेट और टेक्टोनिक्स दो शब्दों से मिलके बना है। इसे किसी एक विद्वान ने नहीं बल्कि कई विद्वान विद्वानों ने मिलकर डेवलप किया। प्लेट एक दूसरे से टकराते हैं, प्लेट एक दूसरे से दूर जाते हैं या प्लेट एक दूसरे के अगल बगल से खिसकते हैं, और इस प्रकार से चाहे फोल्ड माउंटेन का बनना हो या फॉल्ट हो या क्रैक्स हो या ट्रेंच का बनना हो या सी फ्लोर के स्प्रेडिंग की बात करें ये सारी चीज़ों को हम लोग बहुत बेहतर ढंग से प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत से एनालाइज कर सकते हैं। धन्यवाद।